नमस्कार दोस्तों, BPSC DAYA में आप सभी का स्वागत है। इस चैनल पर अगर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। दोस्तों, जैसे कि आप लोग बहुत दिनों से बिहार एसआई की जो न्यू वैकेंसी है उसको लेकर के इंतज़ार कर रहे हैं, इसीलिए आप लोग अपनी धैर्य को बनाए रखिए, क्योंकि ये बहाली अब बहुत ही जल्द आने वाली है। और आप लोगों को इसी सप्ताह, मैं तो ये नहीं कन्फर्म डेट आपको नहीं बता सकता है क्योंकि ये बिहार है, यहाँ कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो सूत्रों से जानकारी मिल रही है उसमें इसी सप्ताह ये बहाली आप लोगों को देखने को मिल सकता है। और इसमें टोटल जो पदों की संख्या है वे 2400 प्लस ही रहने की संभावना है, इससे कम आप लोगों को नहीं रहेगा। 2400 से ऊपर ही जहाँ तक रहेगा। वैसे तो बिहार में एसआई की जो पद ढेर सारा पद रिक्त है, लगभग चार पाँच हज़ार छः हज़ार पद रिक्त है, लेकिन उतना एक बार में नहीं निकाला जाएगा क्योंकि गया में जो प्रशिक्षण की जो कैपेसिटी है उतना नहीं है। इसीलिए आप लोगों को ये बहाली 2400 से कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलेगा और इसी सप्ताह में देखने को मिलेगा ये बहाली। और हो सकता है कि किसी कारणवश अगर ये नहीं आती है तो इस माह के अंत जाते जाते ये बहाली आना तय है। वैसे बिहार है, पहले भी बता चुका हूँ कि यहाँ पर कुछ भी संभव है, कब क्या हो जाए पता नहीं चलता है। अगर किसी कारणवश कारणवश वैकेंसी में डिले होती है तो फिर ये दिसंबर के फर्स्ट वीक में चला जाएगा, उससे पहले आप लोगों को नहीं निकलेगा। इसीलिए आप लोग तैयारी में जी जान लगाए रखिए, क्योंकि वैकेंसी तो आने ही है, वो जब आए। और पदों की संख्या आप लोग देख ही रहे हैं, और इसमें कम से कम पाँच छः लाख लड़के फॉर्म भरेंगे, इससे कम आपको यहाँ पर फॉर्म गिरने की संभावना नहीं है, इस जहाँ तक ऊपर ही गिरेगा, क्योंकि बहुत दिनों से इस बहाली की प्रतीक्षा हो रही है। और इसमें बिहार ही नहीं पूरे भारत के बच्चे फॉर्म भरते हैं, ये भी आप जानते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर जो कंपटीशन है वो तगड़ा रहने वाला है। तो आप अपनी पढ़ाई को मजबूत करिए और इधर उधर भाग दौड़ मत करिए। वैसे मैं स्टडी मटेरियल पर एक अलग से सेपरेट वीडियो आप लोगों को आप लोगों के लिए बना कर लाऊंगा, और मैं ज़्यादा समय भी नहीं लूँगा इस इस वीडियो में। और मैं बहुत दिनों के बाद ये वीडियो बना रहा हूँ, जब तक कि ठोस जानकारियाँ मुझे नहीं मिल जाती है मैं कोई भी वीडियो नहीं बनाता हूँ। इसीलिए आप लोगों से एक बार फिर विनम्र आग्रह है कि आप लोग पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस करें, वैकेंसी आनी ही है, एकदम निश्चिंत रहे। और अगर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें ताकि पल पल की खबरें बिहार एसआई और बिहार से जो अन्य परीक्षाओं की जो भी जानकारियां हैं वे आप लोगों को तुरंत मिल जाएगा। जी धन्यवाद।